सब्सक्राइब किजिए स्मार्टेक इंफो चैनल को और बैल अकुंदा भाई यह लेटेस्ट टोक्नाजियो सुडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं हूँ उज्वल और आपका सौकत करता हूँ अपने यूट्यू चैनल स्मार्टेक इंफो में दोस्तों विवो यह दुनिया का सबसे पहला ऐसा कंपनी होगा जो लांच कर रहा है फिंगर्प्रिंट सेंसर बिल्कुल डिस्प्ले के नीचे जी हाँ फिंगर्प्रिंट सेंसर अंडर दिस्प्ले इसलिए इस मोबाल का नाम दिया गया है विवो एकस 30 प्लस यू डि का मतलब है अंडर डिस्प्ले तो दोस्तों यह दुनिया का सबसे पहला मोबाल होगा स्मार्ट फोन होगा विवो का स्मार्ट फोन जिसका मॉडल जश्त तु मैंने आपको बताया है विवो X20 plus UD तो इसमें आपको fingerprint sensor जो है वो display के बिलकुल नीचे आएगा I mean display के ऊपर ही रहेगा आपको कुछ अलग सा button नहीं मिलेगा इसमें तो यह बहुत ही अच्छी बात है और यह first announce किया गया है चैना के website पर जिसका नाम है 3C certification चीहां 3C certification website जो चैना का है उसमें confirm किया गया है कि वीवो launch कर रहा है दुनिया का पहला under display fingerprint sensor जो जल्दी launch होगा और इस जो synaptics company ने यह इसमें help किया है वीवो के लिए और इस सिनटिक्स company ने दावा किया है और confirm किया है और कहा है कि 2018 के end तक 70 million ऐसे सिनटिक्स अंडर डिस्प्ले के स्मार्टफोन वो पेश करने वाला है मार्केट में तो दोस्तों यह बहुत ही आच्छा बात है कि हमने सुना था पहले कि डिस्प्ले पर ही या डिस्प्ले के नीचे ही बिलकुल फिंगर्प्रिंट सेंसर आएगा बट आपल ने डिच किया बट कोई बात नहीं यहां पर व्योंने पेश कर रहा है वो तो यह दुनिया का पहला मोबाल व्यों होगा इसकी स्पेसिफिशन किस तरह के होगे इसमें हमने देखा 3C सेटिफिक्षन जो चैना का वेबसाइट है उसमें उन्होंने बताया है कि ए मोबाल बिलकुल भी सेम जादातर स्पेसिफिशन सफ फीचर सेम रहेंगे जो व्यों एक्स टॉन्टी प्लस था उसी का सेम रहेगा उसके स्पेसिफिशन आपको यहां पर बता दे कि उसमें डिस्प्ले आपको मिलना था 6.49 इंच का 6.44 इंच का डिस्प्ले फुल व्यू डिस्प्ले था 18.99 आइसपेक्ट रिश्यों का डूल सिम नैनो सिम दोनों जी एसम सपोर्ट करते थे और जिसमें आपको 4G बिरां 6G और प्रोसेशर भी मिलेगा स्नार्ट रागां का प्रोसेशर आयागा ऐसा कहा गया और यहां पर आपको डस्प्ले के नीचे सैंसर मिलेगा का फिंगर पिंट सेंसर यूडी अंडर डिस्प्लेई तो सेन इसका वेरेंट आप कह सकते हो या अपग्रेटेड वर्जन कह सकते हो को एक स्टोंटी प्लस का जी हां तो यह चोटा सा मीद्ट का वाला मुबाइल प्लेइश करने जा रहा है वी वो जो मर्केट में लॉंच हो रहा है जो 4G,LT, इंडेया के सबी बैंड को सपोर्ट करता है जी हां 4G और ओल्टी वी सपोर्ड करता है और इसमें खास कर आपको क्लिर्टी कफी अच्छी मिलेगी डिस्प्ले कि किसकी क्लिर्टी इसमें कॉर्णिंग गोरिला गलासस भी दिया गया है ऐसा कमनी का दावा है और जी हां यहां पर यह भी सुने में आया है कि जल से जल्द मार्च एंड तक यह वीवो एकस टॉन्टी प्लस यूडी मोबाइल लॉंच हो जाएगा मार्च एंड तक बट इसकी कीमत प्राइस अब तक कंफर्म नहीं है बट पहला लॉंच यह चैना में होगा यह कंफर्म किया गया है और जल्दी होगा मार्च के वीडियो अंडर डिस्प्लेय जो फर्स्ट लॉंच वरा है दुनिया का पहला मोबाल विवो एकस टॉन्टी प्लस यूडी तो उसकी रिलेटेड मैंने यह वीडियो बनाया अगर से आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज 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 एक लाइक कीजी शेद की और कमेंटिस करना नहां बूलिए थांक यू जय हिंद